शादी में आई चुडैल पन्पुर नाम के एक गाउं में शादी चल रही होती है वाँ, मज़ा आ गया फूपाजी शादी में क्या खाना बना है बाराती तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे हाँ, तुमने सहे कहा पनेर के सबसीखा तो कोई चवाब ही नहीं दूसरी तरफ पंडिजी फेरों की तयारी कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ एक चुडैल आ जाती है अरे, मर गया अरे, ये चुडैल यहां क्या करी है अरे दिवाकर जी, ये आपकी कौन से रिष्टेदार है अरे, मुझे क्या पता, क्यों भाग जबान, कहिए तुम्हारे माईके से तो नहीं आई है तुम लोगों किस गाउं में बारात लाने की हिम्मत कैसे हुई मेरे रहते इस गाउं में किसी की शादी नहीं हो सकती अब तुम लोग देखो, मैं क्या करती हूँ अरे, मर गया अरे, मैं ले सुना है, ये जबान की पक्की है भागो रे, भागो, वरना ये चुडेल किसी को नहीं छोड़ेगी तुम सही कहते हो मोहन भाई, यहाँ से भाग लेने में ही हम सब की भलाई है देखते ही देखते, शादे के मंडप में भगदर मज जाती है और चुडेल सब कुछ उजाड कर रख दीती है फिर एक दिन, मोहन की शादी तै हो जाती है अरे भाई, अगले हफते मेरी शादी तै हो गई है लेकिन इस चुडेल की दहशत के मारे तो मेरे हाथ पैर काप रहा है अरे मोहन, तुमारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया तुम अपने साथ शाथ हम सब गावालों को भी बली का बकरा बनाना चाहते हो उस चुडेल के रहते तुमने अपनी साथी के बारे में सोच भी कैसे लिया देखो गोपाल, डर तो मुझे भी लग रहा है लेकिन उस चुडेल के डर से मैं जिन्दगी बर कुमारा तो नहीं रह सकता तब ही वहाँ मोहन के हुने वाले ससूर आ जाते हैं अरे ससूर जी आप देखो, अब तक मैं तुम्हारा ससूर बना नहीं हूँ और शयद बनूंगा भी नहीं ये अब क्या कह रहे हैं, मैंने तो शादी का कोड भी सिलवा लिया है मैं अपनी बेटी की शादी किसी अच्छे गाव में कराना चाहता हूँ तुम्हारा गाव तो भूतिया गाव है मैं तो क्या, अब तो कोई भी अपनी लड़की इस गाव वलों को नहीं देगा इस तरह चुडैल के डर से उस गाव में किसी की भी शादी नहीं हो पाती फिर एक दिए गाव के जमीनदार अपनी बेटी की शादी करने का विचार करते हैं लेकिन चुडैल के डर से उनकी भी हिम्मत जवाब दे देती है अगर मेरी बेटी की शादी ताय समय से नहीं हुई तो मेरी नाग कट जाएगी मुझे कुछ करना ही होगा एक सलाकार के कहने पर जमीनदार काशी से एक बहुत ही नामी तांत्रिक को अपने घर बुलवाते हैं जो भूत चुडैल को पकड़ने में माहिर माना जाता था जमीनदार साब आप चिंता बद करिए इस काउं की सीमा में प्रवश करते ही मुझे उस चुडैल के बारे में सब पता चल गया था आप उसे चल्दी से चल्दी खैद कर लीजिए ताकि मैं अपनी बेटी की शादी कर सकूँ जब वो चुडैल एक इनसान थी तब ठीक उसकी शादी करने वाले दिन ही उसकी और उसके होने वाले पति की एक दुरखट्ना में मौत हो गई थी उसका होने वाला पति आज भी भूद बनकर जंगल में बठकता है इसलिए जब तक चुडैल की शादी नहीं हो जाएगी वो किसी और के भी शादी नहीं होने देगी यह आप क्या करें अगर वो भूत भी हमारे गाउं में आ गया तब हमारा क्या होगा यह आदमी पीश में बहुत बोलता है इसे बार निकालो उसके बाद तांतरिक बताते हैं कि अगर उस भूत के साथ चुड़ेल की शादी करा दी जाए तो वो चुड़ेल हमेशा हमेशा के लिए उस गाउं को छोड़ कर चली जाएगी जमीदार साहब आप अपनी बेटी की शादी की तैयारी शुरू करतीजे मैं कुछ गाउंवालों को अपने साथ लेकर उस भूत को ढूनने जंगल की ओर जाता हूँ इस तरह जमीदार निश्चित होकर अपनी बेटी की शादी करवाने लगते हैं लेकिन तब ही वहाँ चुड़ेल आ जाती है मैंने तुम गाउंवालों को समझा है था न कि इस गाउंवे कभी कोई शादी नहीं करेगा लगता है तुम लोग मुझे हलके में ले रहे हो चुड़ेल जमीनदार की बेटी को उठा लेती है अब देखती हूँ बिना दुल्हन के तुम लोग शादी कैसे करोगे मैं इसे अपने साथ ले जा रही हूँ छोड़ मुझे पिता जी मुझे बचाईए अरे कोई मेरी बेटी को बचाओ तभी तांत्रिक उस भूत को लेकर वहाँ पहुचता है अरे भागिवान रुको इन मासुमों को परिशान मत करो मैं आ गया हूँ अब तुम मेरे साथ चलो चुडैल बहुत खुश हो जाती है अप आ गए हैं चल ये अब हम मंदर में चल कर शादी कर लेते हैं अरे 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 ये क्या कह रही हो मंदर में जाके दुबारा मरना है क्या चलो आज से हम जंगल में रहेंगे एए उछुडैल चली गई अब मेरी शादी हो जाएगी हे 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 इस तरह सभी गाउंवाले खुशी से चूमने लगते हैं मेरी खुशी से चूमने लगते हैं झाल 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 झाल